हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि Used Margin क्या चीज़ है, होल्डिंग्स में हमारा कौन कौन से स्टॉक आते हैं या फिर Holding क्या चीज़ होती है, फंड्स के अंदर कौन से सेक्शन आते हैं, total margin क्या है। जो तीन या चार आप स्क्रीन पर देख रहे हैं उनके बारे में आप कंटिन्यू बताऊंगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर देना, जिससे कि अपकमिंग वीडियो आपके पास तुरंत मिल जाए। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इसमें आपने अक्सर देखा हो, मेरे पास काफ़ी कमेंट आते हैं कि Used Margin में कौन कौन से स्टॉक कई बार ये माइनस में आ जाता है, कई बार ये प्लस में हो जाता है, और Holding में कई बार हमारे पास स्टॉक Holding में होते नहीं है, बट हमारे यहाँ पे माइनस दिखा देगा, कभी प्लस में हो जाएगा। बट ये चीज़ कैसे होती है, कैसे Used Margin माइनस और प्लस में चला जाता है। और जो फंड सेक्शन के अंदर इतना हमारे पास ऑलरेडी फंड नहीं होता अकाउंट में, और जितना फंड सेक्शन में आपको दिखा देगा, मतलब अकाउंट में एक लाख रुपए होंगे और फंड सेक्शन में जाओगे आपको वहाँ पे दो लाख रुपए शो होंगे। बट ये चीज़ कैसे होती है, क्या इसको यूज़ कर सकते हैं, कंटिन्यू मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इसमें सबसे पहले बात करेंगे Used Margin. अब Used Margin में क्या है, आप Used Margin को ये ले लो, कोई भी स्टॉक अगर आपने किसी भी स्टॉक को बाय करा और उसमें लॉस बुक करा, मान लो आपने एक लाख के रिलायंस के स्टॉक को आपने बाय कर लिया और एक लाख के रिलायंस के स्टॉक ऑलरेडी पड़े हुए थे और उसमें आपने ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ लॉस में सेल कर दिया, मतलब एक लाख के एट्टी थाउजेंड के स्टॉक आपने सेल कर दिए Holding में जो पीछे पुराने पड़े थे, और नए स्टॉक आपने एक लाख के मान लो टाटा मोटर्स को बाय कर लिया, तो एक लाख आपके जो बाइंग है और जो लॉस हुआ ट्वेंटी थाउजेंड का जो Holding थी, तो टोटल मिला के एक लाख बीस हज़ार पे, तो आपका यह जो प्लस में आएगा एक लाख ट्वेंटी थाउजेंड, मतलब कि एक लाख बीस हज़ार पे, तो ये आपका पॉजिटिव में शो हो जाएगा Used Margin. Used Margin में ऐसा है कि जो आपने किसी भी स्टॉक को बाय करा और या फिर किसी भी स्टॉक में लॉस बुक करा, टोटल मिला के दोनों के अमाउंट को कैलकुलेशन ऐड करके जो यहाँ पे आएगा वो प्लस में आएगा, मतलब कि वो पैसे आपको Angel Broking को देने हैं अपनी साइड से, तो इसी वजह से ये पॉजिटिव आ जाएगा, मतलब कि अमाउंट आपकी डिडक्ट हो जाएगी, बट यहाँ पे आपको पॉजिटिव शो होगा। तो नेगेटिव कब आएगा? नेगेटिव ये आएगा, मान लो किसी स्टॉक में आपने प्रॉफिट बुक करा, इंट्राडे में लगा लो, या फिर Holding के स्टॉक थे आपने आज सेल करा, या फिर इंट्राडे में मॉर्निंग में बाय करके दो तीन घंटे बाद उसको सेल कर दिया, तो जी में आपको प्रॉफिट बुक हुआ। और कोई स्टॉक को आपने सेल कर दिया, मतलब कि ऑलरेडी पड़ा हुआ था Holding वाला स्टॉक, उसको आपने सेल कर दिया, तो ये जो दोनों मिला के जो भी अमाउंट आएगी तो आपका ये नेगेटिव में चला जाएगा, मतलब कि आपने Angel Broking से पैसे लेने हैं। तो ये मतलब क्या हुआ, जो Used Margin है अगर ये नेगेटिव में है तो आपको पैसे लेने हैं, अगर ये पॉजिटिव में है तो मतलब आपको पैसे देने हैं। बट वो जो लेने और देने का मतलब ये है कि आपके अमाउंट से डिडक्ट हो जाएगा। अगर आपने लॉस बुक कर दिया तो आपके अमाउंट में उसी टाइम कट हो जाएगा, बट यहाँ पे प्लस में दिखाएगा। अगर आपने प्रॉफिट बुक करा वो टी प्लस टू डेज़ के अंदर आएगा Used Margin, यहाँ पे फिर भी आपका नेगेटिव शो होगा। इसका मतलब ये होता है कि Used Margin में आपका माइनस और प्लस शो होगा। माइनस नेगेटिव कब होगा, जब आपने किसी भी स्टॉक में प्रॉफिट बुक करा या कोई भी स्टॉक को आपने सेल करा होगा, तो ये आपके नेगेटिव में चला जाएगा, मतलब कि आपने पैसे Angel Broking से लेने हैं जो टी प्लस टू डेज में आ जाएंगे। अगर आपने यहाँ पे लॉस बुक करा और किसी भी स्टॉक को आपने बाय करा तो ये पॉजिटिव में आ जाएगा Used Margin, मतलब कि आपने पैसे Angel Broking को देने हैं और आपकी अमाउंट डिडक्ट हो जाएगी अकाउंट से।
ये सिर्फ सिर्फ फंडा ही Used Margin का, या माइनस और प्लस हो इसलिए शो होता है, मतलब कि लॉस और बाय पॉजिटिव जाएगा, प्रॉफिट और सेल नेगेटिव चला जाएगा। अब बात आती है कि Holding क्या चीज़ है। अब Holding में क्या चीज़ आएगी, Holding में आएगी, मान लो आपने कोई भी Holding के स्टॉक है, आपने रिलायंस का स्टॉक दस दिन पहले किसी भी रिलायंस, एक रिलायंस का स्टॉक एक लाख रुपए क्वांटिटी बाय करी थी और आपने आज उसको सेल कर दिया इंट्राडे में, तो जो एक लाख रुपए के मान लो आपने ट्वेंटी थाउजेंड लॉस में बुक करा तो आपने एट्टी थाउजेंड रुपीज़ की वो सेल कर दिया, जो आपका ट्वेंटी थाउजेंड है वो Holding में शो हो जाएगा माइनस में। अगर आपने एक लाख रुपए के रिलायंस के स्टॉक Holding में पड़े हुए थे और आपने आज इंट्राडे में उसको सेल कर दिया तो एक लाख बीस हज़ार रुपये, मतलब बीस हज़ार प्रॉफिट में, तो यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड प्रॉफिट आ जाएगा आपका Holding के अंदर। तो ये Holding में आपका प्लस और माइनस, जो प्रॉफिट होगा holding स्टॉक्स में वो आपका होल्डिंग्स में आएगा। अगर आपने प्रॉफिट बुक करा होगा holding stock में तो आपका यहाँ प्रॉफिट आ जाएगा होल्डिंग्स में, अगर आपने लॉस बुक करा होगा holding stock में इंट्राडे में तो आपके माइनस में आ जाएगा। ये हुआ Holding. Holding में आपका सिर्फ प्रॉफिट और लॉस आता है, मतलब इसके अलावा कुछ नहीं है। कई बार आपने देखा होगा यहाँ पे two thousand, three thousand minus plus, वो आपका holding stock में जो प्रॉफिट बुक करते हैं इंट्राडे के लिए वो आपका यहाँ पे शो होगा सिर्फ होल्डिंग्स के अंदर। अब बात करते हैं total margin में फंड्स। अब total margin कौन सा है? total margin वो शो होगा जो अवेलेबल होगा आपका ट्रेडिंग करने के लिए। अब ट्रेडिंग करने के लिए अवेलेबल कैसे होगा? मान लो आपने रिलायंस के स्टॉक को दस दिन पहले बाई करा हुआ था और आपने सेल कर दिया और उसका मान लो ट्वेंटी परसेंट आपको देना पड़ा, तो एट्टी थाउजेंड आपने एक लाख रुपये क्वांटिटी एक लाख रुपये में सेल करी आज, और एक लाख में ट्वेंटी थाउजेंड उसने ब्रोकर ने Angel Broking ने रख लिया, तो एट्टी थाउजेंड जो यहाँ पे शो होगा वो आपका एट्टी थाउजेंड available Margin में आ जाएगा। तो available Margin फॉर ट्रेड, जो यहाँ पे पैसा आएगा वो आपका उस ट्रेडिंग से आप ट्रेड कर सकते हो। अब नीचे सेक्शन आता है फंड्स। अब फंड्स में क्या बार क्या होता है कि आपके अकाउंट में एक लाख रुपए यहाँ पे दो लाख रुपए शो हो जाते हैं। वो कौन सी चीज़ होती है फंड्स के अंदर? इसमें मान लो एक लाख रुपए आपके सेल स्टॉक पड़े हुए हैं अकाउंट डीमैट के अकाउंट के अंदर, जो आपने एक महीने दो महीने पहले लिए हुए हैं, और आपने एक लाख रुपए कैश ऐड आज कर दिया उसके अंदर, तो टोटल मिला के आपका फंड्स के अंदर टोटल दो लाख रुपए शो होगा। मतलब कि फंड में आपके जो Holding के स्टॉक हैं और जो आपने अलग से कैश ऐड करा, मतलब कि फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ आपने एज ऐड कर दिए और एक लाख के आपके स्टॉक पड़े हुए हैं, तो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड ये डेढ़ लाख रुपये आपके फंड्स के अंदर शो हो जाएंगे। और तो total margin में वही आ जाएगा जो आपका available Margin होगा। और जो ये पैसा है, मतलब जो आपने प्रॉफिट बुक करोगे वो टी प्लस टू डेज में अकाउंट में क्रेडिट होगा, मतलब प्रॉफिट आपका टी प्लस टू डेज में क्रेडिट होगा और जो लॉस होगा वो साथ के साथ डिडक्ट हो जाएगा। ये रेगुलेशन है कि आपको profit T plus two days working days में आएगा और लॉस आपका उसी टाइम कट हो जाएगा। बट आपको यहाँ पे Used Margin में शो होगा, Holding में आपको शो होगा, बट ऐसा नहीं है कि अगर Holding में प्लस में तो आपको मिलेगा नहीं, वो अगर आपको Holding में माइनस में है तो आपका उसी टाइम कट हो जाएगा, बट यहाँ पे शो होगा माइनस में, वो अगले दिन यहाँ पे कैलकुलेशन होती है कि यहाँ पे माइनस प्लस हट जाता है, बट सेम डे में वो यहीं पे ऐसा रहेगा माइनस में। और Used Margin में भी ऐसा होगा कि आपने किसी स्टॉक में लॉस बाई लॉस बुक कर दिया या किसी स्टॉक को आपने बाय कर दिया तो ये ये यूज Margin पॉजिटिव प्लस में चला जाएगा, मतलब कि आपके पैसे Angel Broking को प्रोवाइड करने देने हैं। अगर आपने यहाँ पे नेगेटिव में चला जाएगा, अगर आपने किसी स्टॉक में प्रॉफिट करा या फिर आपने किसी स्टॉक को सेल करा तो आप मतलब Angel Broking से आपको पैसे लेने हैं, बट वो उसी टाइम नहीं आएंगे, वो टी प्लस टू डेज में आपके अकाउंट में आएंगे। ये Used Margin है। होल्डिंग्स में क्या आएगा, होल्डिंग्स में किसी स्टॉक को मतलब कि आपने holding stock को सेल करा, उसमें प्रॉफिट बुक करा, जितना आपने प्रॉफिट बुक करा होगा वो holding में प्लस में आ जाएगा। अगर आपने holding stock में किसी भी स्टॉक में लॉस बुक करा होगा तो माइनस में आ जाएगा होल्डिंग्स में, अगर आप उसी स्टॉक को इंट्राडे में करते हैं तो। ये holding का हो गया। और फंड्स के अंदर जितना आपके स्टॉक पड़े हुए हैं और आपने अलग से कैश ऐड करा, टोटल मिला के आपका फंड के अंदर शो हो जाएगा कि टोटल आपका फंड कितना है। उसके बाद अवेलेबल Margin तो आपको पता ही है कि अवेलेबल जितना आप उसको ट्रेड कर सकते हैं। और इसमें ये चीज़ भी है कि टी प्लस वन डेज में आप btst करेंगे तो ट्वेंटी परसेंट आपको रखना पड़ता है। और आपके अकाउंट में एक लाख रुपए हैं तो टोटल क्वांटिटी अगर आप एक लाख रुपए की पूरी बाई कर लेंगे तो नेक्स्ट डे जब सेल करेंगे तो आपको ट्वेंटी परसेंट मांगेगा इसे सेल करने के लिए। इसलिए बोलते हैं कि आपको ट्वेंटी परसेंट रखना पड़ता है अगर टी प्लस वन डेज में आप सेल करते हैं तो। टी प्लस टू डेज बाद जब डीमैट में अकाउंट में आ जाएंगे उसके बाद आप सेल कर सकते हैं, कोई ट्वेंटी परसेंट नहीं मांगता। बट टी प्लस वन डेज का यही रूल है कि आप आज कल के आज बाय करके कल सेल करेंगे तो आपको ट्वेंटी परसेंट देना पड़ेगा, उसके लिए आपको इसमें फंड रखना पड़ता है। अगर आप फंड नहीं होगा तो आपको ऐड करना पड़ेगा। तो इसी तरह आप उसको btst कर पाएंगे। अगर आप स्विंग ट्रेडिंग करते हैं इसमें तो स्विंग ट्रेडिंग आसानी से कर सकते हैं Margin फुल यूज़ करके, क्योंकि इसमें सिक्स सेवन डेज़ का टाइम पीरियड होता है, उसके अंदर आप उसको ट्रेडिंग भी कर सकते हैं, मतलब स्विंग ट्रेड में कोई दिक्कत नहीं आती। ये थी वीडियो। आपको कोई डाउट लगता है तो आप मुझे व्हाट्सएप मैसेज भी कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पर मैसेज करके मैं आपको वहाँ पे रिप्लाई कर दूँगा, कोई आपको डायरेक्ट डीमैट से या फिर इसी ट्रेडिंग से रिलेटेड है तो। Thank you so much.